ये कहानी है उत्तर प्रदेश के एक छोटी से शहर चित्रकोट में रहने वाले गिर्धर शुकला की बेटी अपको की जिसका सपना है भारत की पहली महिला एस्टोनोट बनना किसी को तो बहुत अच्छा लगा अंदर से बहुत हाथ पेर मार रहा है गिर्धर शुकला की घर जब एक ननीसी परी ने जन लिया अपोलीना अरे नाम का कोई मतलब भी थो होना चाहिए न गिर्धर अपोलो 11 से अपोलीना अब बिटिया को चान पे भी भेजोगे भाया उस समय किर्धर को क्या पता था कि अपोलीना जिसे सब प्यार से अपो बोलाते हैं एक दिन सच में चांद को जूने के सपने देखने लगीगी तो अपोलीना शुकला बनोगी रॉकेट गन लेकिन वो तो लड़की है ना लड़की भी तो बन सकती है लेकिन वो सपना ही क्या जो नीद में देखा जाए सपने तो वो होते हैं जो आखों की नीद उड़ा दे ऐसा ही एक सपना हमारी अपो ने भी देखा है इंडिया की पहली महिला एस्टोनॉट यानी रॉकेट गर्ल बनने का हम तुमारी रॉकेट मैन और तुम हमारी रॉकेट कर्ल फिर हुआ एक ऐसा हादसा जिसने अप्पो के इरादों को और भी मजबूती दी यह ठीक है कि जमाना बदल रहा है लेकिन इतना ही शौक है नौक्री करने का तो किसी स्कूल में टीचर लगवा दो या बैंकी 9-5 जॉब करवा लो जितने मूँ उतनी बाते अब इंजीनिय पनाई गा अलड्की को? रोकेट बनाएंगी रोकेट दाधी तो कबसे कह रही ही कि लड़की को हूम साइंस पढ़ाओ हूम साइंस नहीं पड़ेगे मरियबू अगर लड़के साइंस पढ़ सकते तो हम भी साइंस पढ़ेंगे तुम्हें क्या लगता है विग्यान पढ़ना मजाक है अरे वही तुम्हें लड़की हो यह राक है रॉकेट नहीं रॉकेट गॉल गुरुजे वो देखो जा रहे यह खथार की पेटी पर हमने भी ठान ली है पापा की पहचान बदल के रहेंगे और फिर वही लोग कहेंगे वो देखो जा रहे है भारत की पहली महला आस्ट्रोनॉट के पिता जोकर आस्मान लवटाएगी पिता का सम्मान अपूलिना